Hey friends, wish you spark time. मैं आपका वापस से इस चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूंगा because friends this is I know a very important day in your life because आज आप exam देके आए हो और परसों आपकी Law की exam है। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो किस लिए है? तो आज अगर आप exam देके आए हो और परसों आपको आपकी Law की exam है, तो आप कैसे ये दिन प्लान करोगे उसके ऊपर मैं आपको step by step बता दूंगा। सो ये वीडियो आपका जितना टाइम लेगा उस टाइम से आप काफी इफेक्टिव preparation कर पाओगे during this one and half day gap which you get before you appear in your CA final law examination.
Now friends, before we move ahead, I would like to share with you two important things. One, that is, you are preparing in a pandemic situation, so kudos and salute to your efforts. But remember two things, friends. The very first thing, अब आप जो कुछ भी पहले का आपका paper कैसा भी गया उस सबको भूल के, ऑडिट का पेपर भी कैसे गया, forget that, and now for one and half day just and just focus on the subject of law, right? Anyhow, we need to score exemption in law, and if you follow my guidance, 100% you'll get an exemption in law. Second important thing, कोई भी चीज outrightly miss out मत करना, टोटली कोई चैप्टर को अवॉइड मत करना सिवाय के इंस्ट्रक्शन दी गई हो। रीजन, इंटीग्रेटेड एमसीक्यूज में वो लोग दो तीन चीज, केस स्टडी में वो लोग दो तीन चीज मिक्स करके आपको पूछ सकते हैं। So that's why follow the mantra, do something of everything. आपको हर एक चीज का कुछ ना कुछ चीज तो पता होना चाहिए, ओवरव्यू भी होना चाहिए, और इसके लिए मैंने Categorisation करके सब कुछ आपको आगे planning वाले वीडियो में दिया है। उस चीज को खास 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 करके फॉलो करना। And bear in mind friends, जो भी मैं यहाँ पे आपको पीडीएफ एक्सेल फाइल्स बता रहा हूं उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
So friends, here we go with the video. Friends, आप जैसे देख पा रहे हो इस वीडियो के अंदर हम काफी डिस्कशन करने वाले हैं एंड सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कशन की और शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज वो that is day to day planning, and उसके अंदर फ्रेंड्स मैं आपको डिटेल planning बताता हूं <clears throat> and इस planning को कैसे यूज करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो कि आप 2 बजे से 5 बजे आपका थर्ड पेपर दे रहे हो, फिर 5 से 6 आप घर आते हो। अब फ्रेंड्स मैं आपके रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जब ये घर आते हो तो यूज सम कैब और take your parent support, don't drive personally. मैंने पहले भी आपको कहा था because ये टाइम थोड़ा स्ट्रेस्ड होता है, कोई एक्सीडेंट हो गया ना करे पर हो गया तो इससे आपकी आगे की exam को अफेक्ट कर सकता है। एंड फ्रेंड्स अगर आप ये किसी और के साथ आती हो और कैब यूज करते हो तो इसके कारण क्या होगा, ये समय जो कम्यूटेशन का है वहां आप रेस्ट कर सकते हो। This will be very helpful to you to prepare for the law paper. फिर फ्रेंड्स आप 6 बजे घर आते हो, फिर छह से पौने सात आप रेस्ट करो, फिर पौने सात से सात थोड़ा माइंड एंटरटेनमेंट करो, कोई माइंड गेम खेलो, मेडिटेशन करो, सॉन्ग सुनो, किसी के साथ बातचीत करो, गेट फ्रेश। सात से साढ़े सात आप डिनर ले लीजिए। फ्रेंड्स क्यों इतना जल्दी डिनर लेना है? बिकॉज अगर वो डाइजेस्ट होगा तो रात को सही नींद आएगी, तो फिर आप कल उठ के पढ़ पाओगे, बिकॉज फ्रेंड्स परसों आपके Law की एग्जाम है। So friends seven to seven thirty dinner, seven thirty to eight prepare for your studies. And तब एक काम कर सकते हो, आप वापस से उस दिन ये वीडियो एक बार फास्ट देख सकते हो, बिकॉज इस वीडियो के अंदर planning के अलावा हम Law सब्जेक्ट के बारे में काफी सारी चीजें जानने वाले हैं। फिर फ्रेंड्स आप आठ से साढ़े नौ यानी पहला डेढ़ घंटा, मैंने वहां लिखा है वन पर इट्स वन एंड हाफ आवर्स, आप क्या करोगे, सेबी एक्ट प्रिपेयर करोगे। फिर फ्रेंड्स अगर आप मेरे स्टूडेंट हो तो आपने क्लास में नोटबुक बनाई होगी, तो आपको क्या करना है, नोटबुक प्लस ए माने कि A category questions. And friends अगर आप मेरे स्टूडेंट नहीं हो तो आप A category plus B category जो बाजू में मिल रही है कॉलम अदर्स की, ए प्लस बी कैटेगरी करोगे। अब फ्रेंड्स आप सोच रहे हो कि सर हम आज कहां कैटेगरी करने जाए, तो फ्रेंड्स नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वो मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो जिसमें मॉड्यूल के इंडेक्स है और साथ-साथ कौन सी कैटेगरी उस क्वेश्चंस को दी गई है वो आपको रेडीली अवेलेबल हो जाएगा। प्लस फ्रेंड्स मैंने बाजू में रिमार्क्स भी दिए। और फ्रेंड्स एक मिनट बता दूं, ये पूरा planning जो आप देख रहे हो स्क्रीन के ऊपर वो आपको लिखना नहीं है, वो आप नीचे मटेरियल में से डाउनलोड कर सकते हो। सो फ्रेंड्स सबसे पहला चैप्टर हम सेबी क्यों ले रहे हैं, because it है, it is a basic chapter in in and it has various concepts which are common with other useful topics. फिर साढ़े नौ से साढ़े दस एक घंटा आप मिसलिनियस प्रोविजंस करोगे। वापस से फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो notebook plus A category, N B यानी नोटबुक, एंड जो बाहर वाले स्टूडेंट्स है वो ए प्लस बी कैटेगरी। फिर फ्रेंड्स साढ़े दस से साढ़े ग्यारह कॉम्प्रोमाइज एंड अरेंजमेंट, उस पर फ्रेंड्स पूरा ना करना चाहे तो खास इंपॉर्टेंट क्या है, 232, 233, 235 एंड 237। फिर फ्रेंड्स साढ़े ग्यारह से बारह ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट, जिसमें सिर्फ नोटबुक देख लोगे तो then also it is sufficient. फिर फ्रेंड्स क्योंकि कल एग्जाम नहीं है परसों एग्जाम है, हम पहले दिन की रात की नींद पूरी छह घंटे के लिए गया deep sleep. So 12 to 6 is your deep sleep. छह से साढ़े छह उठ के रिफ्रेश एंड ब्रेकफास्ट, एंड साढ़े छह से सात थोड़ा सा शॉर्ट आप <clears throat> रिवीजन कर लीजिए आपके नेक्स्ट दिन की शुरुआत के पहले पहले। सो ये फ्रेंड्स आप जिस दिन एग्जाम देके आए उस दिन तक का planning था। अब दूसरे दिन की बात करें फ्रेंड्स, आपने रात को 12 से 6 स्लीप लिए, 6 से साढ़े छह आप <clears throat> रिफ्रेश एंड ब्रेकफास्ट लेते हो, 7 बजे से आप तैयारी शुरू करते हो, 7 से सवा आठ यानी करीबन 1 hour and 15 minutes you will focus on FEMA provisions. Fresh mind है, फेमा के लिए फ्रेश माइंड होना जरूरी है, इसलिए मैंने इसको सबसे पहला रखा है। इसमें सिर्फ एक कैटेगरी करोगे तो चलेगा। फिर फ्रेंड्स सवा आठ से नौ चैप्टर नंबर 4 जो कंपनीज एक्ट का है यानी कि इंस्पेक्शन इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन, वो आपको करना है सिर्फ नोटबुक में से। 9 से साढ़े दस वाइंडिंग अप, साढ़े दस से ग्यारह SEBI listing obligation and disclosure requirement regulations, इसमें सिर्फ आधा घंटा मैंने दिया है बिकॉज इसमें सिर्फ आपको नए टॉपिक करने हैं। नए टॉपिक माने क्या, तो इस चैप्टर के अंदर आपको audit committee, share holder grievance redressal committee, nomination remuneration committee, ये सारे पॉइंट्स मिलते हैं। वो तो ऑलरेडी आपके कंपनी लॉ में थे, वहां पे हमने कंपैरेटिव एनालिसिस बनाया, तो वो वापस से मत देखो, पर जो डिस्क्लोजर्स के रिक्वायरमेंट्स है, जो यहां रिस्क मैनेजमेंट कमेटी जो नहीं है, जो नए प्रोविजन है वो देख लो। एंड मेरे ख्याल से आधे घंटे में तो आप चाहो तो पूरा भी एक बार फास्ट रिकैप कर सकते हो। फिर फ्रेंड्स 11 से 12 you have to refer SCARA. फिर 12 से 12:30 लंच लीजिए, थोड़ा जल्दी लेना है 12 बजे बिकॉज आपको शाम को 7 बजे डिनर भी लेना है। एंड 12:30 से 1 you have to take the rest. फिर फ्रेंड्स दोपहर के बाद की बात करें तो आपने 12 से 12:30 लंच लिया है, 12:30 से 1 अगर आप रेस्ट लेते हो तो फिर 1 से 1:30 आप वापस से आधा घंटा स्कारा करोगे। 1:30 से 3, right, what you will refer is prevention of money laundering act. 3 से 4, 4 से 5 2 घंटे फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट एफसीआरए। 5 से 6, 6 से 7 IBC because insolvency and bankruptcy code जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट कोड है बिकॉज उसका वेटेज भी काफी ज्यादा है, तो 2 घंटे दीजिए। फिर 7 से 7:30 डिनर, 7:30 से 8 थोड़े फ्रेश हो जाइए बिकॉज अब आपके आज के दिन का आखिरी चरण आ चुका है जिसमें आपको काफी इंपॉर्टेंट चीजें रेफर करनी होगी बिकॉज फ्रेंड्स कल आपकी एग्जाम है। सो फ्रेंड्स वो रात के समय लेते, इवनिंग का समय, 7 से 7:30 आपने डिनर लिया है, 7:30 से 8 माइंड एंटरटेनमेंट, 8 से 9 सरफाइशी एक्ट एंड इंपॉर्टेंट, 9 से 10:30 आर्बिट्रेशन एंड कंसिलिएशन जो थोड़ा सिंपल है, 10:30 से 11 कॉर्पोरेट सेक्रेटरियल प्रैक्टिस जो चैप्टर है खाली मॉड्यूल देख लीजिए, उसमें भी सेल्फ टेस्ट क्वेश्चन देख लोगे तो चलेगा। 11 से 12 डायरेक्टर्स के अपॉइंटमेंट के कुछ इनिशियल प्रोविजंस ले लीजिए, जैसे appointment of directors by board of director यानी सेक्शन 161 ले लीजिए, साथ में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ले लीजिए, इतना करके खत्म कर दीजिए। ये कल भी मैं आपको टाइम दूंगा प्रिपेयर करने के लिए। एंड फ्रेंड्स आज 12 से 5 सो जाना है, 5 से 5:30 बजे के बीच में फ्रेश हो जाना है बिकॉज फ्रेंड्स ये दिन आ चुका है जब आपको प्रिपेयर करने के साथ साथ आज 2 बजे एग्जाम देने भी जाना है। सो फ्रेंड्स 12 से 5 आप सो गए थे, 5 से 5:30 रिफ्रेश हुए, 5:30 से 6 आप सेक्शन लिस्ट रेफर करिए, 6 से 7:30 आपको डायरेक्टर्स के अपॉइंटमेंट का जो फर्स्ट चैप्टर था उसे कंप्लीट करना है, आपने लास्ट दिन रात को जो किया था उसके बाद का। 7:30 से 10 board meeting and board powers, 10 से 11:30 मैनेजरियल पर्सनल। फ्रेंड्स आप सोच रहे हो कि मैंने ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्यों अभी रखे, बिकॉज ये फ्रेंड्स बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो आप फ्रेश करके जाओगे तो आपको कोई दिक्कत होगी नहीं, आप तुरंत उसे एग्जाम में रिकैप कर पाओगे। 11:30 से 12 लंच ले लेना, 12 से 12:30 सेक्शन लिस्ट खाली रिवाइज कर लो, 12:30 से 1 आपको रेडी होना है, 1 से 2 होम टू एग्जाम हॉल। वापस से मैं रिक्वेस्ट करता हूं आपको, खुद ड्राइव मत कीजिए, take the support of your parents और कैब। 2 से 5 आप Law का पेपर अपीयर कीजिए। ये था फ्रेंड्स, मैंने आपको पूरा, जिस दिन आप एग्जाम देके आते हो थर्ड पेपर, तब से फोर्थ पेपर तक की जर्नी का पूरी बातचीत मैंने आपके साथ की। अब फ्रेंड्स मैं एक छोटा सा वीडियो ये भी बनाने वाला हूं और जो मैंने बना के रखा है, जो आप चेक कर सकते हो कि डे बिफोर एग्जामिनेशन आपको कौन-कौन सी चीजें खास रेफर करके जानी है जिसको आप कभी भी भूल नहीं सकते। एंड वो आप अगर एग्जाम हॉल से आते वक्त या एग्जाम में जाते वक्त अगर सुनोगे तो that will be very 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 helpful to you. Friends मैं कुछ क्लेरिफाई कर देना चाहता हूं कि प्रोड्यूसर कंपनी जैसे आप जानते हो डिलीट हो चुका है और काफी सारी चीजें डिलीट हो चुकी है। फ्रेंड्स अभी भी आपको ना पता हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कौन सी चीज आपको नहीं पढ़नी है उसका भी वीडियो खास देख लेना, सो दैट अननेसेसरी एफर्ट्स आप अननेसेसरी चीजों की ओर ना करें। डे बिफोर एग्जामिनेशन हमने एनसीएलटी कंपाउंडिंग के प्रोविजन को सेपरेटली मैंने planning में नहीं लिया था, बिकॉज फ्रेंड्स अगर आप सेबी एक्ट डिटेल में करते हो तो ये दोनों के क्वेश्चंस अगर पूछे जाएंगे तो आपको पता चलेगा। फ्रेंड्स सॉरी अगर आपको लगता है मेरी स्पीड बहुत ज्यादा है तो बिकॉज फ्रेंड्स एग्जाम है, इसकी वीडियो आप देख रहे हो तो मैं कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजें आपको देना चाहता हूं। अब फ्रेंड्स खास बता दूं कि हम ये हमारी एग्जाम के लिए first and last time prepare करते हैं, उस आशा के साथ आपका माइंडसेट बहुत सही होना जरूरी है। सो फ्रेंड्स तीन चीजें मेरी याद रखना। सबसे पहला बी प्लान, पर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं बिकॉज मैंने आपको पूरा planning दे दिया है। वापस से याद करा दूं, जो हमने आगे जो planning देखा वो आप डाउनलोड कर सकते हो। दूसरा बी पॉजिटिव, कुछ गलत नहीं होने वाला है because if you visualize positive then positive things will actualize. And be subject specific. अगर फर्स्ट ग्रुप के आगे के तीन सब्जेक्ट के पेपर खराब गए हो, भूल जाइए, सेकेंड ग्रुप के टेंशन को त्याग दीजिए एंड अब भी आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ Law सब्जेक्ट पे रखिए, बिकॉज आपको कुछ भी हो जाए आपको Law सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है। So if you are planned, you are positive and you are subject centric, no one can stop you from achieving the success.
फ्रेंड्स, कुछ टिप्स दे देता हूं आपको, बहुत ध्यान से देखिए, बने रहिए बिकॉज ये आपको बहुत हेल्प करेगी। एक, जितने भी ए कैटेगरी टॉपिक्स है उसका, उसके section number and form number जरूर याद कर लीजिए। स्पेलिंग के ऊपर अटमोस्ट फोकस दीजिए बिकॉज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चेकिंग आपके मार्क्स कम कर देगा। आपको ए एंड बी कैटेगरी की टाइम लिमिट्स याद रखनी है और जितना हो पाए उतना सिंपल इंग्लिश मत लिखना पर लीगल इंग्लिश लिखना, यानी जितने ज्यादा हो पाए उतने लीगल वर्ड्स का प्रयोग करना। फ्रेंड्स, ये सब आप डिटेल में जानना चाहते हो तो how to prepare for law उसकी सेपरेट वीडियो है ये। पेनल्टी याद रखने की आवश्यकता अब भी नहीं है। आप जब भी प्रैक्टिकल्स में अपीयर होते हो कीप योर एनालिटिकल अप्रोच, भूले बिना RTPs पिछले 3 अटेम्प्ट के देख के जाना, मॉक टेस्ट पेपर के क्वेश्चंस भी एक बार देख लेना आवश्यक है। एंड केस लॉस के बारे में Law में उतने एफर्ट्स मत करना बिकॉज यहां पे अगर आप नहीं लिखोगे तो चलेगा, it is purely optional. And friends, because आप ये वीडियो बंद करो, आपकी Law की तैयारी शुरू करो। 5-10 मिनट हम थोड़ा ओवरव्यू फास्ट ले लेते हैं कुछ Law के बारे में, जैसे कि चैप्टर वाइज वेटेज। फ्रेंड्स, ये इंस्टीट्यूट के द्वारा दिया गया वेटेज है। एक बार अगर आपका रेफर हो जाएगा तो आप जब preparation कर रहे हो तो आप सही फोकस सेट कर पाओगे उस चैप्टर के प्रति। तो आप देख पा रहे हो स्क्रीन के ऊपर फ्रेंड्स, मैं थोड़ा फास्ट जाऊंगा। First, second and third chapter directors 30 to 35%, investigation, merger amalgamation, operation mismanagement, not that much important, 3 small chapters 15 to 20%. बड़े-बड़े कुछ चैप्टर्स जैसे कि वाइंडिंग अप, प्रोड्यूसर कंपनी तो डिलीट हो चुका है, foreign company, miscellaneous, compounding, overall carrying on 25 to 40%. Then if we talk of securities law, ICDR is now no more there, so rest of the securities law 15 to 20%. Economic laws में बात करें तो दो बड़े से एक्ट, फेमा एंड सरफाइशी 15 से 20%, मनी लॉन्ड्रिंग 20 से 30%, एफसीआरए एंड आर्बिट्रेशन जो नए नए आए वो 20 से 30%, एंड आखिरकार इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 20 से 30%। फ्रेंड्स, ये वापस से आप चेक करना चाहते हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है जो आप डाउनलोड कर सकते हो। एक मिनट फ्रेंड्स, कई बार फ्रेंड्स आपको लगता होगा पेपर बहुत टफ है, बहुत अलग प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए, ऐसा नहीं है। इंस्टीट्यूट ने ऑलरेडी क्लेरिफाई कर दिया कि वो जब आपकी एग्जाम लेगा तो आपको कुछ स्किल्स के ऊपर टेस्ट करेगा। तीन प्रकार के स्किल्स है। First is analysis and application, जहां पे एप्लीकेशन में वो टेस्ट करेगा कि आपने जो नॉलेज एक्वायर किया उसे आप प्रॉब्लम सॉल्विंग में कैसे यूज कर सकते हो, एंड एनालिसिस में आप जो इश्यूज दिए जाते हैं उसको रिजॉल्व करने में कैसे हेल्प करते हो। दूसरा फ्रेंड्स, वो आपको टेस्ट करना चाहेंगे कॉम्प्रिहेंसिव एंड नॉलेज स्किल्स में। Comprehension includes demonstrating understanding of facts and knowledge includes recognizing or remembering the facts, and that all matters. And the last is evaluation and synthesis.
इवैल्यूएशन में वो लोग आपको कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हो, एंड सिंथेसिस में आप डेटा एंड इंफॉर्मेशन को कैसे मर्ज करके आंसर देते हो, ये स्किल्स के ऊपर चेक करेंगे। एंड आइए फ्रेंड्स एक नजर डालते हैं कौन सी जगह कितना वो चेक करेंगे आपको। तो corporate law में देखिए, अगर आप या आप कॉम्प्रिहेंशन एंड नॉलेज की बात करें तो corporate law में 10 से 20%, जबकि इकोनॉमिक लॉज में 40 से 60%, तो थोड़ा याद रखना पड़ेगा वहां पे। एनालिसिस एप्लीकेशन corporate law में ज्यादा है 60 टू 70, जबकि इकोनॉमिक लॉज में 40 to 60। Evaluation and synthesis corporate law 15 to 25%, economic laws 0%, because economic laws complete हमारे सिलेबस में नहीं है, तो फिर उन वहां इवैल्यूएशन एंड सिंथेसिस करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। एंड में फ्रेंड्स मैं आपको खाली याद दिलवा दूं कि मैंने सिर्फ Past Trend के मुताबिक कुछ चैप्टर्स की कैटेगरी की है। जनरली ऑलवेज यानी ऐसे कुछ चैप्टर्स जो ऑलमोस्ट आपको हर एक, अ, एग्जाम में देखने मिलता है। तो कंपनीज एक्ट में से आप देख सकते हो chapter 1, chapter 2, chapter 3, winding up and miscellaneous, securities law हमेशा होते हैं, एंड इकोनॉमिक लॉज में से FEMA and insolvency are always found in the papers. Then may be यानी आ भी सकते नहीं अभी आ सकते, investigation, merger amalgamation, operation, foreign company, compounding आ भी सकते नहीं भी आ सकते। इकोनॉमिक लॉज में SARFAESI and money laundering may और may not be there. Newly introduced है दो, foreign contribution regulation act and arbitration conciliation act. Friends इसको खाली आप बेस बनाना, बाकी फोकस हर एक एक्ट के ऊपर करना, बिकॉज अब जब आपको वो क्वेश्चंस पूछेंगे तो कंबाइंड क्वेश्चंस आते हैं, सो अगर आपको एक पूरा छोड़ के गए हो तो डिफिकल्टी होगी। तो आपको फ्रेंड्स हम कैसे मैनेज करें, तो इन दैट सिचुएशन फ्रेंड्स आप A category, B category, C category पे फोकस करिए, वो भी मैंने आपको करके दे दिया है। फ्रेंड्स ए कैटेगरी बहुत important, day before examination refer करना ही है। बी कैटेगरी इंपॉर्टेंट, वो भी रेफर करना है। सी कैटेगरी भी इंपॉर्टेंट, पर ऑप्शनल है, वो अगर आप रेफर नहीं करोगे तो चलेगा। फ्रेंड्स ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के मुताबिक ये कोई गारंटी नहीं है, पर day before examination you need to be choosy, you need to be well plan, you need to be specific, you can not do everything, right? So that's why we focus on category. And friends आप कैसे कैटेगरी को पा सकते हो, तो फ्रेंड्स ये जो आप स्क्रीन के ऊपर जो देख पा रहे हो, ऐसी पूरी मैंने फाइल आप डाउनलोड कर लेना जिसमें मॉड्यूल की इंडेक्स है। सो आप इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल यूज कर रहे हो तो आपको बेशक उसमें पता चलेगा। तो उस मॉड्यूल के मुताबिक आपको कैटेगरी कर देनी है जिसकी फाइल आप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो चैप्टर 1 मॉड्यूल का ये इंट्रोडक्शन, पेज नंबर, कैटेगरी दी है, company to have directors, board of directors, उसकी भी कैटेगरी दी है। कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड हो गए तो मैंने बाजू में लिख दिया होगा। सो ऐसी फाइल पूरी रेडी है जिसे आप डाउनलोड कर सकते हो for your help. And friends अगर आप अभी भी चिंतित हो कि what to prepare, how to prepare, from where to prepare, when to prepare, how to present, तो एक वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना before you start preparing your preparations. वापस एक लास्ट क्लेरिफिकेशन देना चाहता हूं कि सिलेबस में क्या निकल चुका है, नीचे क्लेरिफिकेशन 1 है, Law कैसे पढ़े क्लेरिफिकेशन 2 है, सक्सेसफुल पाना चाहते हो क्लेरिफिकेशन 3 है। एंड फ्रेंड्स Thank you for watching this video and मैं ऐसे काफी सारे वीडियोस लाता रहता हूं, राइट? आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो, तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। It will be very helpful for you in future also. It is not only exam specific. And friends, how to study law, case study को कैसे आंसर करते हैं, पिलर्स टू सक्सेस, आप RTPs, ये सब पाना चाहते हो तो ये सब मैंने मेरी चैनल पे रखा हुआ है जिसका यूज आप कर सकते हो। एंड याद दिलवा दूं वापस से फ्रेंड्स कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स की मैंने बात की इस वीडियो के अंदर, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप डाउनलोड करके उसे आप यूज कर सकते हो। So friends, thank you for watching this video. I am not taking much of your time because परसों ही आपकी एग्जाम है या फिर आप एग्जाम के पहले के वीक में देख रहे हो तो नेक्स्ट वीक आपकी एग्जाम शुरू होने वाली है। सो मैं थोड़ा सा भी आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बट फ्रेंड्स मैं इतना जरूर कहूंगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक प्लेलिस्ट दिया है, उसको एक बार चेक कर लेना, वो आपको बहुत हेल्प कर सकता है आपकी एग्जाम के preparation में, बिकॉज मैंने वहां पे कुछ जनरल वीडियोस भी डाले कि एग्जाम में क्या ले जाए, क्या ना ले जाए, क्या गलती ना करे, वो सब है, तो वो एक बार देख लीजिए, उसके थंबनेल पे से आपको पता चल जाएगा कि वो आपके लिए कितने काम का है। So wish you tons and tons of good wishes and positive vibe. I am confident that me and you together with the help of this video connected a bridge, had a clarity with respect to how to be planned and how to be positive. And if this is going to work, you are surely going to succeed in the subject of law with more than an marks to get an exemption. So see you soon after your examination. Till then, stay blessed, study well, be positive, and success is going to be yours. Thank you.